गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम मौर्य शासक बिंदुसार के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, बिंदुसार को अमित्रघात भी कहा गया है। बिंदुसार का समय दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व था। और जो बिंदुसार है चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। इसकी माता का नाम दुर्धरा था, ठीक है। और मौर्य शासक बिंदुसार के बारे में पढ़ने से पहले हम आपको याद दिला देंगे, आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले, ताकि आपको इतिहास से संबंधित और भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा, चलते हैं बिंदुसार। तो चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बिंदुसार मौर्य साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। बिंदुसार को जितना साम्राज्य अपने पिता चंद्रगुप्त मौर्य से उत्तराधिकार में प्राप्त हुआ था, उसको उसने बिना किसी नुकसान के बनाए रखा। तो देखिएगा, मौर्य साम्राज्य को जो संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य, वह है बहुत ही शक्तिशाली और बुद्धिमान व्यक्ति था। उसने संपूर्ण भारत पर अपना अधिकार कर लिया था, अपने साम्राज्य का विस्तार उसने अच्छे से किया था। मगध साम्राज्य है उसके समय से ही राजनीतिक एकता के सूत्र में बंधा था। और चंद्रगुप्त मौर्य ने जो नंद नंद जो नंद थे, क्रूर जो नंद थे, उनका भी उन्मूलन किया और विदेशियों को भी इसने पछाड़ा था। फिर इसका बेटा आता है बिंदुसार, जो इसके विस्तृत साम्राज्य को बनाए रखता है। तो देखिएगा, बिंदुसार दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व है इसका प्रारंभिक जीवन। जैन परंपराओं में बिंदुसार की माता का नाम दुर्धरा मिलता है। बिंदुसार का अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग नामों से वर्णन किया गया है, ये कई बार पूछ लेते हैं। जैसे जैन ग्रंथ है वो बिंदुसार को सिंहसेन कहते हैं, यूनानी इतिहासकार है वो अमित्रोकेटस कहते हैं, पुराण है वो भद्रसार और अमित्रघात कहते हैं। तो, तो बिंदुसार के अलग-अलग नाम देखिएगा, जैन ग्रंथ सिंहसेन, यूनानी अमित्रोकेटस, पुराण भद्रसार एवं अमित्रघात। यूनानी लेखकों ने उसे अमित्रोकेटीज भी कहा है, जिसका संस्कृत में रूपांतरण होता है अमित्रघात, शत्रुओं को नष्ट करने वाला। यह उसकी उपाधि थी। तो बिंदुसार की उपाधि भी थी अमित्रघात, उसका नाम भी था अमित्रघात। जैन ग्रंथ उसे सिंहसेन कहते हैं। चीनी ग्रंथ फान्युएन चुलिन में उसे बिंदुपाल भी कहा गया है। इन उपाधियों से स्पष्ट है कि वह कोई दुर्बल अथवा विलासी शासक नहीं था, परंतु अपनी किन विजयों के उपलक्ष्य में उसने इन उपाधियों को ग्रहण किया था यह निश्चित रूप से ज्ञात नहीं है। कुछ बाद के बौद्ध तथा जैन ग्रंथों से पता चलता है कि बिंदुसार के शासन के अंत के कुछ वर्षों तक चाणक्य विद्यमान था। चाणक्य या फिर कौटिल्य जो चंद्रगुप्त मौर्य का सहायक था, जिसकी वजह से चंद्रगुप्त मौर्य शासक बना था। तिब्बती इतिहासकार तारानाथ ने बिंदुसार की उपलब्धियों का इस प्रकार विवरण दिया है। उसने छह नगरों तथा उनके राजाओं को नष्ट कर पूर्वी और पश्चिमी समुद्रों के बीच के संपूर्ण भाग पर अधिकार कर लिया था। यह वर्णन कहाँ तक सत्य है, ये निश्चित कर, कर सकना कठिन है। इस कथन से पता चलता है कि बिंदुसार के समय कुछ प्रदेशों में विद्रोह हुए और उसने उन्हें दबा दिया। दिव्यावदान तक्षशिला में होने वाले विद्रोह का वर्णन करता है, जिसको दबाने के लिए बिंदुसार ने अपने पुत्र अशोक को भेजा था। ठीक है, अशोक ने उदारतापूर्ण नीति का अनुसरण करते हुए वहां शांति और व्यवस्था स्थापित की थी। संभव है इसी प्रकार के कुछ अन्य उपद्रव पूर्वी तथा पश्चिमी प्रदेशों में हुए हों और बिंदुसार ने सैनिक शक्ति द्वारा उन्हें शांत कर दिया हो। बिंदुसार ने वृहद मौर्य साम्राज्य का सफलतापूर्वक संकलन किया था। बिंदुसार के समय में भी भारत का पश्चिमी यूनानी राज्यों के साथ मैत्री संबंध कायम रहा। स्ट्रैबो के अनुसार सीरिया के राजा एंटियोकस ने डाइमेकस नामक अपना एक राजदूत बिंदुसार की राज्यसभा में भेजा था। इंपॉर्टेंट बात है, देखिएगा। यह मेगस्थनीज के स्थान पर आया था। कौन? डाइमेकस। प्लिनी हमें बताता है कि मिस्र के राजा टोलमी द्वितीय फिलाडेल्फस ने डाइन डाइनोसियस नामक एक राजदूत मौर्य दरबार में भेजा था, परंतु यह स्पष्टतः पता नहीं है कि यह राजदूत बिंदुसार के समय में आया था अथवा उसके पुत्र अशोक के समय में, क्योंकि मिस्री नरेश इन दोनों मौर्य सम्राटों का समकालीन था। एथेनियस नामक एक अन्य यूनानी लेखक ने बिंदुसार तथा सीरिया के राजा एंटियोकस प्रथम के बीच एक मैत्रीपूर्ण पत्र व्यवहार का विवरण दिया है, जिसमें भारतीय शासक ने सीरियाई नरेश से तीन वस्तुओं की मांग की थी: मीठी मदिरा, सूखी अंजीर, एक दार्शनिक जिसे सोफिस्ट भी कहा गया है। ठीक है, सीरियाई सम्राट ने प्रथम दो वस्तुएं भिजवा दी, मीठी मदिरा और सूखी अंजीर, परंतु तीसरी वस्तु अर्थात दार्शनिक के संबंध में यह कहला भेजा कि यूनानी कानूनों के अनुसार दार्शनिकों का विक्रय नहीं किया जा सकता। इस विवरण से पता चलता है कि बिंदुसार के समय में भारत का पश्चिमी एशिया के साथ व्यापारिक संबंध था। इससे बिंदुसार की दार्शनिक रुचि का भी पता चलता है। प्रशासन के क्षेत्र में बिंदुसार ने अपने पिता की व्यवस्था का ही अनुगमन किया था। चंद्रगुप्त मौर्य की व्यवस्था का, का ही पालन इसने किया था। अपने साम्राज्य को उसने प्रांतों में विभाजित किया तथा प्रत्येक प्रांत में कुमार अर्थात उपराजा नियुक्त किए।
प्रशासनिक कार्यों के लिए अनेक महामात्रों की भी नियुक्ति की गई। दिव्यावदान के अनुसार अवंती राष्ट्र का उपराजा अशोक था। बिंदुसार की सभा में 500 सदस्यों वाली एक मंत्री परिषद भी थी, जिसका प्रधान खल्लटक था। वह कौटिल्य के बाद हुआ था। बिंदुसार के शासनकाल की अन्य बातों के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती है। ऐसा प्रतीत होता है कि उसने 25 वर्षों तक राज्य किया और उसकी मृत्यु 273 ईसा पूर्व के लगभग हुई थी। थेरवाद परंपरा के अनुसार बिंदुसार ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था। दिव्यावदान से पता चलता है कि उसकी राज्यसभा में आजीवक संप्रदाय का एक ज्योतिषी निवास करता था। बिंदुसार के दरबार में 500 मंत्रियों की सभा थी, जिसका प्रमुख खल्लटक था। बिंदुसार ने आजीवक धर्म को प्रश्रय दिया तथा बिंदुसार के गुरु का नाम पिंगलवत्स था। बिंदुसार के गुरु का नाम क्या था? पिंगलवत्स। और उसके धर्म का आजीवक धर्म। बिंदुसार के समय तक्षशिला में हुए एक विद्रोह को अशोक सफलतापूर्वक समाप्त करता है। आगे चलकर फिर से तक्षशिला में विद्रोह हुए, सुसीम को भेजा गया, लेकिन असफल रहा। बिंदुसार के समय अशोक उज्जैन का उपराजा था। ये क्वेश्चन कई बार पूछते हैं कि बिंदुसार के समय अशोक कहाँ का उपराजा था? उज्जैन का। इस वीडियो में हमने बिंदुसार के बारे में जानकारी प्राप्त की। ऐसे ही बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे। धन्यवाद।